तो फ्रेंड, स्वागत है हमारे YouTube channel Pintu electricals पर। आज हम देखेंगे ये हमारे पास LG का लीनियर कंप्रेसर का फ्रिज आया है। दोस्तों हमारे दो तीन टेक्नीशियन इसमें फेल हो गए हैं क्योंकि इसमें गैस सही से नहीं भर पा रहे हैं। बार बार ये चौक हो जाता है, कभी कंप्रेसर रुक जाता है। तो इसको वीडियो का आपको फुल देखना है, तभी आप समझ पाएंगे कि ये ठीक कैसे करना है, क्योंकि इसमें गैस भरना एक बहुत बड़ी जंग है। तो ये लीनियर कंप्रेसर का ये फ्रिज है, तो ये डबल डोर का, तो हम आपको दिखाते हैं कि कैसे भरना है। तो देखो इसमें कुछ भी cooling नहीं हो रही है और हमने इसको स्टार्ट करा हुआ है फ्रिज को, फिर भी ये देखो कुछ भी नहीं हो रहा है। तो इसमें जो सही तरीका है हम आपको बताएंगे कि अगर इस इस वीडियो को फुल देख लिया आपने तो आपको लीनियर कंप्रेसर में गैस भरने में कोई कंप्लेंट या कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आराम से किसी भी फ्रिज में आप गैस भर सकते हैं। तो वीडियो को फुल देखना है आपको, और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों ये देखो LG का लीनियर कंप्रेसर 10 ईयर वारंटी 3 स्टार का है, और ये हम इसमें आपको बिल्कुल सही तरीका बताएंगे कि गैस को किस तरीके से भरते हैं। गै, गैस के बहुत सारे तरीके हैं। तो हम बैक साइड में चलते हैं और देखते हैं, इसका डायग्राम है, इसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि गैस। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें तो ये फ़िल्टर है ना, ये वाला इसमें लगेगा नहीं, ये फ़िल्टर सही से सफाई नहीं कर पाता है ऑयल वगैरह की, और सही से गैस छन के नहीं जा पाती है। तो हमें कौन सा फ़िल्टर यूज़ करना है हम आपको दिखाते हैं, तो आप वीडियो देखते रहें। तो ये वाला जो फ़िल्टर है ना, ये वाला ये वाला बिल्कुल सही है इसके लिए, 600 और 134 के लिए ये बहुत बेस्ट फ़िल्टर निकाला है कंपनी ने। और इस वाले फ़िल्टर को आपको इसमें डालना है लीनियर कंप्रेसर में अगर गैस भरते हैं तो। तो ये देखिए फिर दोस्तों इसमें लिखा भी हुआ है, देखो 600 हम आपको दिखा रहे हैं कैमरे को पास लाके, ये देखो 600 भी लिखा है और 134 भी लिखा है। तो हम चलो इसको लगाते हैं। तो दोस्तों तो दोस्तों हम इसमें अब इसको फिक्स करेंगे। कैपलरी को साफ करके आगे इसमें घुसा देना और उसके बाद आपको वेल्डिंग कर देनी है दोनों साइड। वेल्डिंग सही से करें ताकि कभी टाँका लीक ना हो, और फ्लेक्स को ज़रूर यूज़ करें लोहे और कॉपर में जोड़ने के लिए। तो दोस्तों हम आपको, हमारे पास अभी कंप्रेसर है नहीं, तो इसको वैक्यूम भी इसी से करना है। दोस्तों अब हमें एक वेट मशीन चाहिए होगी जिसमें हम इसमें जो गैस लिखी हुई है उतनी ही वेट से डालें। तो ये हमारे पास एक खाली सिलेंडर है जो बिल्कुल खाली है, तो इसको हमें तोलना है कि कितना वजन आ रहा है। तो 181 ग्राम आ रहा है इसमें, ठीक है दोस्तों। अब इसमें जो डायग्राम हमने देखा था उसमें 34 ग्राम गैस थी, तो हमने एक सौ इक्यासी प्लस 34 ग्राम को दोनों को टोटल करेंगे 215 ग्राम।
आता है। तो ठीक है दोस्तों, अब हमें ये हमारे पास भी इससे भी डाल सकते हैं, लेकिन इससे हमें क्या है कि दो तीन बार खोलना पड़ेगा तो फिर इसमें हवा जाएगी, वो हम चाहते नहीं है। तो इसलिए हमें खाली सिलेंडर में पहले गैस को तोल के डाल लेनी है, जितने ग्राम चाहिए हो, दो चार पाँच ग्राम एक्स्ट्रा हो जाए तो सही है, कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो हमें खाली सिलेंडर को यूज करना है, इसमें बिल्कुल खाली सिलेंडर करके उसमें गैस पलटनी है। तो इस वाले सिलेंडर में गैस है और दूसरा हमारे पास खाली सिलेंडर है, तो उसमें पलट लेंगे। तो देखिए दोस्तों, अब हमने दूसरे में पलट ली है, 218 ग्राम आ रही है इसमें। तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन ग्राम फालतू ही है, अगर पाँच ग्राम भी फालतू हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं होती इसमें। तो हमने 218 ग्राम ही गैस इसमें डालनी है। तो हम आपको दिखाते हैं आगे कैसे कैसे इसमें डालनी है गैस को। तो तो दोस्तों हमें इस तरह से इसमें एक पिन वाल लगा लेना है, जो उसमें पाइप लगा था इस तरह से, और जो हमने कंप्रेसर में वो लगा रखा है ना उधर वाला वाल, तो उसमें हमें चार्जिंग लाइन लगा लेनी है। ये वाली चार्जिंग लाइन हमने लगा ली है। और ये इसलिए हम आपको दिखा रहे हैं, वैसे हमारे पास दुकान पर सब कुछ है, ठीक है, लेकिन आपके पास अगर कंप्रेसर नहीं है तो फिर कैसे गैस भरेंगे, तो इसलिए हम आपको ये दिखा रहे हैं दोस्तों। तो इस तरह से जब तक इसमें हवा निकलती रहेगी तो बलबूले बनते रहेंगे। तो उसके बाद जब ये बलबूले बंद हो जाए तो समझ लो आपका वैक्यूम पूरा हो चुका है। तो दोस्तों हमारा वैक्यूम पूरा हो चुका है। दोस्तों जहाँ से वैक्यूम हो रहा था वहीं पे आपको ये सिलेंडर लगा देना है। जो आपकी चौंतीस ग्राम गैस थी ना, चौंतीस नहीं छत्तीस सैंतीस ग्राम थी, वो इसमें लगा देनी है, ठीक है। अब हमने इसमें गैस छोड़ देनी है। गैस को पूरा खोल दो और कंप्रेसर को कर दो बंद। दस मिनट के लिए भूल जाओ, दस, क्योंकि इसमें कैपलरी लगी हुई है, तो कैपलरी लगने से क्या होता है, धीरे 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 गैस जाती है। तो कंप्रेसर को पूरी तरह से बंद कर दो। अब देखो हमारा जो मीटर वैक्यूम हुआ था तो दोस्तों वो बढ़ना शुरू हो गया, तो गैस भी हमारी अब इसमें है। दस मिनट लगते हैं। तो अगर हम जहाँ से पहले सब फ्रिजों में गैस भरते हैं वहाँ से भरेंगे तो फिर वो कंप्रेसर बंद हो जाता है, ट्रिप मारता है। तो इस तरह से जब हमारी गैस भर जाए तो उसके बाद हमें प्लास से कट कर देना है। प्लास ये कैपलरी मैंने इसलिए भी लगाई है कि ताकि ये लीकेज ना हो। इसमें क्या आराम से आपका पंचिंग का झंझट ख़त्म है। तो ये बेल्ट भी आराम से कर सकते हो, तीन चार जगह आपको ऐसे कट मार देने हैं और उसके बाद इसको बेल्ट कर देना है। तो गैस हमारी पूरी तरह से डल चुकी है। इस तरह से आपको कट मार देने हैं और हमें पानी से लीकेज चेक कर लेनी है, ये देखो। और फिर इसको साफ करके हमें इसे वेल्डिंग कर देनी है। हमारे पास पुरानी कैपलरी है तो आप नई यूज करें ज़्यादातर। तो अब हमसे पानी से चेक कर लेंगे कहीं लीक तो नहीं हो रहा है।
तो लीक नहीं हो रहा है। अब हम इसको वेल्डिंग कर देंगे परमानेंट। तो इस तरह से आपको वेल्डिंग कर देनी है। कंप्रेसर चालू रहना चाहिए, बंद नहीं, बंद पे। तो ये देखिए दोस्तों, ये वापसी आने लगा है। इस तरह से कभी चौक होगा नहीं, कंप्रेसर कभी बंद नहीं होगा। क्या होगा कि आप लीनियर में जैसी गैस भरते हो कंप्रेसर बंद हो जाता है, तो आपकी गैस पता ही नहीं चलती सही से। तो हमने गैस को कर दिया पूरा। अब हम आपको दिखाएंगे कि देखो कितनी आसान से डल गई। अगर आप यही किसी अपने तरीके से, पुराने तरीके से डालते तो आप कभी भी सक्सेस नहीं होते। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप इसको ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए दोस्तों, ये देखो हमारा बैक कम होने लगा है क्योंकि ये कंप्रेसर चल रहा है, पहले ज़्यादा हो गया था। अब ये देखिए दोस्तों, ये जीरो बैक आ चुका है। तो हमारी गैस फर्स्ट क्लास डल चुकी है। और ये देखो कंडेंसर इसका हीट होने लगा है। अब ये हंड्रेड परसेंट चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी कभी भी। तो हम आपको दिखाते हैं, ये देखो इसमें बर्फ़ भी जम गई है पाइप पे। ये देखो सामने दिख रही है ना दोस्तों, ये देखो स्टार्टिंग में ये देखो बर्फ़ आनी शुरू हो गई। इसको दस, दस पंद्रह मिनट लगेंगे क्योंकि ये कंप्रेसर पहले स्लो चलता है, फिर स्पीड अपने आप बढ़ती है इसमें। इसका इन्वर्टर कंप्रेसर में यही प्रॉब्लम होती है। तो अब हम इसमें पानी रख देते हैं बर्फ़ बर्फ़ जमने के लिए, और फिर एक दो तीन घंटे बाद देखेंगे बर्फ़ जमी या नहीं जमी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं दोस्तों इसमें बर्फ़ जमी या नहीं जमी। तो ये देखिए हमारी बर्फ़ जम चुकी है, हम बिल्कुल सक्सेस हो चुके हैं। ये देखिए, देखो दोस्तों बर्फ़ फर्स्ट क्लास जम गई है। आपको दिखाते हैं इसमें से निकाल के भी। ये देखो दोस्तों बर्फ़ एकदम हंड्रेड परसेंट जम चुकी है। तो हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।